आप सभी को अपने बच्चों के लिए बेहतर भविष्य को लेकर हर वक्त टेंशन बनी रहती होगी, कैसे हम अपने बच्चों को अच्छी और बेहतर शिक्षा दे सकें। इन दिनों एडमिशन को लेकर स्कूलों में अभिभावकों की लंबी कतारें नजर आ रही हैं। अपने बच्चों को एडमिशन के लिए तैयार कर पेरेंट्स उनके पसंदीदा स्कूल पहुंच रहे हैं। हालांकि एडमिशन से पहले बच्चों के साथ साथ उनके माता पिता के चेहरों पर भी टेंशन साफ नजर आती है। ऐसे में बच्चों की टेंशन और ज्यादा बढ़ने की पूरी उम्मीद बनी रहती है। हर माँ बाप की यही इच्छा होती है कि उनका बच्चा अच्छे स्कूल में पढ़कर अच्छी एजुकेशन हासिल करे, जिससे बड़ा होकर वो सफल इंसान बन सके। हालांकि जब स्कूलों में बच्चों को दाखिला कराने का समय आता है तो कई पेरेंट्स जानकारी के अभाव में बच्चों का एडमिशन ऐसे स्कूलों में करा देते हैं जहां ना तो बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल पाती है और ना ही उनकी सुरक्षा, मानसिक विकास और अन्य सुविधा पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है। ऐसे में आपको कई तरह की बातों का भी दाखिला कराने के समय ध्यान देना चाहिए ताकि आपका बच्चा एक अच्छे स्कूल में शिक्षा ग्रहण कर सके। आज हम आपको कुछ ऐसे टिप्स देने जा रहे हैं जो आपके बच्चे के एडमिशन में सहायता करेंगी। इस वीडियो में जो हम आपको बताएंगे, अगर इसका पालन किया जाए तो निश्चित ही ऐसी समस्याओं से बचा जा सकता है। तो चलिए अब चर्चा करते हैं, जब आप अपने बच्चों को एडमिशन कराने जाते हैं तो किन किन बातों पर गौर करना चाहिए। सबसे पहले तो घर के आसपास के स्कूलों की एक लिस्ट तैयार करें, फिर उनमें से उन स्कूलों को शॉर्टलिस्ट करें जहां आप एडमिशन के लिए आवेदन करेंगे। दूसरा ये कि जिस भी स्कूल में शॉर्टलिस्ट करेंगे उनकी घर से दूरी का ध्यान रखें, क्योंकि घर से स्कूल के बीच की दूरी ज्यादा मायने रखती है। तीसरा, अब इन स्कूलों में एडमिशन क्राइटेरिया क्या है उन पर भी गौर करें। स्कूलों के माहौल के बारे में भी पूरी तरह से जांच कर लें, कहीं ऐसा ना हो कि एडमिशन के बाद आपको किसी तरह का पछतावा होने लगे। बता दें कि बच्चों का स्कूल जितने अच्छे वातावरण में रहेगा, बच्चा उतनी ही अच्छी तरह से विकास कर पाएगा मानसिक तौर पर। स्कूल के आसपास का वातावरण और स्कूल के अंदर का माहौल दोनों आपके बच्चे के विकास पर असर करते हैं। अगली बात करें तो अगर संभव हो तो स्कूलों में जाएं और वहां की सुविधाएं, फीस आदि के बारे में जानकारी लें। अगर आपके आसपास का कोई बच्चा वहां पढ़ रहा हो तो उसके माता पिता से फीडबैक लें। साथ ही साथ आप स्कूल के बारे में सभी तरह की आवश्यक और पूरी जानकारी इकट्ठा कर लें। लोगों से बात करें, स्कूलों की फीस के बारे में भी, एनुअल चार्ज के बारे में भी, एक्स्ट्रा चार्ज आदि के बारे में भी पता लगाएं। स्कूल बस आदि की उपलब्धता का भी पता लगाना बहुत जरूरी है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो माता पिता को चाहिए कि वो अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में एडमिशन करवाएं जहां पर स्कूल में कैमरा हो और अनजान लोगों को स्कूल के अंदर आना संभव ना हो। स्कूल वाहन से आते समय सुरक्षा का पूरा प्रबंध हो, इसकी भी आप पुख्ता तौर पर जानकारी ले लें। एक बार सब कुछ क्लियर हो जाने के बाद जो स्कूल आपको हर तरह से ठीक लग रहा हो वहां पर एडमिशन कराकर सीट सुनिश्चित करा लें। अंत में अब इन स्कूलों में एडमिशन क्राइटेरिया क्या है उन पर गौर करें। स्कूल के माहौल के बारे में भी पूरी तरह से जांच करें, कहीं ऐसा ना हो कि एडमिशन के बाद आपको किसी तरह का पछतावा होने लगे। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें। LiveCities के लिए पटना से गोविंद सिंह की रिपोर्ट।